आगच्छन्तु विद्यार्थिनः, कारकम पठामः और कारक के भाग 11 में हम आज चर्चा करेंगे अपादान कारक की। और अपादान कारक का पंचमी विभक्ति होती है और उसका पहला भाग देखते हैं। पुनः सर्वेषां स्वागतम और देखते हैं बच्चों अपादान कारक को। ध्रुवम पाए अपादानम, ये सूत्र क्या कहता है? ध्रुवम अपाये अपादानम, तीन पद हैं। ध्रुवम अपाये अपादानम, यानी अपाये का अर्थ होता है अपायो विश्लेषः, तस्मिन साध्ये ध्रुवम अवधिभूतम कारकम अपादानम स्यात्। यानी क्या कहता है कि विभाग होने पर या दूर होने की क्रिया में जो स्त्री ध्रुव है, अर्थात जहां से विभाग या दूरीकरण हो, उसको क्या कहते हैं? अपादान कहते हैं। अपाय विश्लेष है, यानी विभाग होने या दूर होने की क्रिया में जो स्थिर ध्रुव है, अर्थात जहां से विभाग या दूरीकरण हो, यानी जहां से अलग हो रहा हो या उसका विभाजन हो रहा हो या वहां से दूर हो रहा हो, तो उसको क्या कहते हैं? अपादान कहते हैं। जैसे बालक जयपुर से आता है, बालक जयपुर से आता है, तो बालक कहां से आ रहा है? जयपुर से। तो जयपुर से बालक अलग हो रहा है या उसका विभाग हो रहा है, तो उस जयपुर की क्या हो जाएगी? वो अपादान संज्ञा हो जाएगी और उसे क्या कहते हैं? अपादान कारक कहते हैं। प्यारे बच्चों, अपादान चल और अचल दोनों प्रकार का हो सकता है। अपादान क्या है? चल और अचल दोनों प्रकार का हो सकता है। जैसे कैसे? गांव से आता है, गांव से आता है में ग्राम क्या है? अचल है। ग्राम क्या है? अचल है, और उस अचल से भी क्या है? अलग हो रहा है। उसी प्रकार से अगला है, तथा दौड़ते हुए घोड़े से गिरता है। अब दौड़ता हुआ घोड़ा क्या है? चल है, लेकिन उससे भी तो अलग हुआ है। तो कहने का तात्पर्य है कि दोनों अपादान दो प्रक, दोनों प्रकार का हो सकता है, चल भी हो सकता है, अचल भी हो सकता है। और जिससे अलग हो रहा है, जिससे विभाग हो रहा है, उसकी क्या हो जाती है? अपादान संज्ञा होती है। जैसे हाथ से पत्ता गिरता है, हाथ से पेन गिरता है, और हाथ से पेन क्या हो गया? अलग हो गया। अपायो विश्लेषण तस्मिन साध्य अवधिभूत, यानी कहने का तात्पर्य है कि जहां से जो चीज अलग हो रही है, जहां से जिसका विभाग हो रहा है, वही क्या कहलाता है? अपादान कहलाता है। प्यारे बच्चों, आगे देखते हैं। जैसे सह ग्रामात आयाति, यानी वह गांव से आता है। गांव क्या है? अचल है। गांव क्या है? अचल है, लेकिन वहां से अलग हुआ, इसलिए इसमें इसकी क्या हुई? अपादान संज्ञा हुई। ग्रामात, ग्रामात वो जस्तु होके हुआ है। तो उसी प्रकार से धावत अश्वात पतति, यानी दौड़ते हुए घोड़े से गिरता है। तो दौड़ता हुआ घोड़ा क्या है? चल है, चल है, लेकिन उससे अलग हो गया, विभाग हो गया, इसलिए यहां भी धावता अश्वात, यानी दोनों में पंचमी होगी। धावता यानी दौड़ते हुए, अश्वात यानी घोड़े से, पतति यानी गिरता है, यानी दौड़ते हुए घोड़े से गिरता है। आइए आगे देखते हैं। और जिसकी अपादान संज्ञा हो जाती है उसमें अपादाने पंचमी जो सूत्र है उससे क्या हो जाती है? पंचमी विभक्ति हो जाती है। अपादान कारक में पंचमी विभक्ति होती है। जैसे वृक्षात पत्राणि पतंती, यानी वृक्ष से पत्ते गिरते हैं। वृक्ष से पत्ते क्या है? गिरते हैं। तो वृक्ष से क्या हो रहे हैं? पत्ते अलग हो रहे हैं। वृक्ष से पत्ते क्या हो रहे हैं? अलग हो रहे हैं। और इस कारण से यहाँ क्या हुआ? पंचमी विभक्ति अपादान कारक हुआ। उसी प्रकार से क्षेत्रात् पशवः आगच्छन्ति, यानी खेत से पशु आते हैं, खेत से पशु आते हैं और क्षेत्र और उसी कारण से अलग हुआ है, और अलग होने के कारण यहाँ अपादाने पंचमी जो सूत्र है उससे पंचमी विभक्ति हुई। तो कहने का तात्पर्य है कि ध्रुवम अपाय अपादानम, यानी जहां से कोई चीज अलग हो रही है, यानी जहां से कोई चीज टूट रही है, हट रही है, तो वहां उसकी अपादान संज्ञा हो जाती है और अपादाने पंचमी सूत्र से पंचमी विभक्ति हो जाती है। प्यारे बच्चों, और देखते हैं जैसे जुगुप्सा विराम प्रमादार्थानाम उपसंख्यानम, क्या कहता है देखो, जुगुप्सा विराम प्रमादार्थानाम उपसंख्यानम, यानी जुगुप्सा यानी घृणा करना, विराम यानी रुकना या हटना, प्रमाद का मतलब आलस्य आदि अर्थ वाली धातुओं का प्रयोग होने पर जहां से घृणा हो, जहां से रुकना हो, जिसमें आलस्य हो, उसकी अपादान संज्ञा होती है प्यारे बच्चों। यानी जुगुप्सा विराम प्रमादार्थानाम उपसंख्यानम, यानी जुगुप्सा का मतलब होता है घृणा करना, विराम का मतलब रुकना हटना, प्रमाद का मतलब आलस्य आदि अर्थ वाली ये धातु ही हो, लेकिन इन अर्थ वाली भी हो सकती है। धातुओं का प्रयोग होने पर जहां से घृणा हो, जहां से रुकना हो और जहां से आलस्य हो, उसकी अपादान संज्ञा होती है। जैसे पापा जुगुप्सते, पापा जुगुप्सते का यानी पाप से घृणा करता है, यानी जुगुप्सा कर रहा है। उसी प्रकार से पापात विरमति यानी पाप से हटता है, धर्मात प्रमादत्ति धर्म में आलस्य करता है, यानी तीनों चीजों में पाप से, पाप से, पापात विरमति पाप से हटता है यानी रुकना या हटना। उसी प्रकार से धर्मात प्रमादत्ति यानी धर्म में आलस्य करता है। तो यहाँ इनमें सब में क्या हो गई? पंचमी विभक्ति अपादान कारक होता है प्यारे बच्चों। आइए आगे देखते हैं। भित्रार्थानाम भय हेतु, भित्रार्थानाम भय हेतु सूत्र क्या कहता है? यानी भय अर्थ वाली और त्राण अर्थ वाली जो धातुएं हैं उनके प्रयोग में भय हेतु की क्या होती है? अपादान संज्ञा होती है। कहने का तात्पर्य है कि भय अर्थक वाली और त्राण यानी रक्षा अर्थ वाली धातुओं का प्रयोग होने पर भय के कारण हेतु की अपादान संज्ञा होती है प्यारे बच्चों। जैसे शह चौरा बिभेति, शह चौरात बिभेति यानी चोर से डरता है, वह चोर से डरता है। उसी प्रकार से स चौरा त्रायते, वह चोर से रक्षा करता है, यानी भय अर्थ वाली, यानी भय अर्थ वाली है और रक्षा अर्थ वाली जो धातुएं हैं, त्राण अर्थ वाली जो धातुएं हैं, उनमें क्या होता है? भय के कारण की अपादान संज्ञा होती है। यानी भय का जो कारण है, क्या कारण है? चोर कारण है। तो यहां चोर की क्या हो गई? अपादान संज्ञा हो गई। और अपादान संज्ञा होने के कारण अपादान पंचमी से पंचमी विभक्ति होती है प्यारे बच्चों। तो यहां चोराद विवेति, उसी प्रकार से चोरा त्रायते, यानी चोर से क्या है? रक्षा करता है, चोर से रक्षा करता है। तो यहां दोनों की क्या हो गई? अपादान संज्ञा होकर के पंचमी विभक्ति हो गई। उसी प्रकार से भय का क्या कारण क्या है? सर्प से डरता है। अब यहां सर्प क्या है? भय का कारण है प्यारे बच्चों। तो सर्पात विभेति। उसी प्रकार से रोगात्रायते, यानी रोग से बचाता है, रोग से बचाता है। उसी प्रकार से दंडः कुकुरेभ्य रक्षति, यानी कुत्तों से रक्षा करता है। क्या दंड कुत्तों से रक्षा करता है? तो कुकुरेभ्य, भय का कारण क्या है? कुकुरे, कुत्ते। उसी प्रकार से व्याघ्राद रक्षति, भगेरे से रक्षा करता है। तो कहने का तात्पर्य है कि भय अर्थक और त्राण रक्षा अर्थक धातुओं का प्रयोग होने पर भय के कारण हेतु की क्या होती है? अपादान संज्ञा होती है प्यारे बच्चों। तो इस प्रकार से ये जो हमारे चार सूत्र हैं प्यारे बच्चों, वित्रार्थानाम भय हेतु, भय अर्थ वाली और त्राण वाली में हम क्या करेंगे? पंचमी विभक्ति करेंगे। जुगुप्सा विराम प्रमादार्थानाम उपसंख्यानम, यानी जुगुप्सा, विराम, प्रमाद आदि अर्थ वाली धातुओं का प्रयोग होने पर जहां से घृणा हो, जहां से रुकना हो और जहां से आलस्य हो, तो वहां पंचमी विभक्ति होती है प्यारे बच्चों। इससे पहले हमने अपादान पंचमी, जिसकी अपादान संज्ञा हो जाती है और उसमें पंचमी विभक्ति करते हैं, उसको जाना। इसके अलावा जो हमारा पहला सूत्र था ध्रुव पाय अपादानम, यानी जिससे अलग होने के अर्थ में, यानी अलग होने के अर्थ में क्या होती है? अपादान संज्ञा होती है और उसमें हम पंचमी विभक्ति करते हैं। यानी अलग होना दो प्रकार से हो सकता है, यानी अपादान चल और अचल दोनों प्रकार का हो सकता है प्यारे बच्चों। तो इस प्रकार से ये चारों सूत्र आपके अच्छे से समझ में आए होंगे। इसी आशा और विश्वास के साथ हम अगले भाग के साथ में फिर मिलते हैं। धन्यवादः, नमो नमः।